Assalamualaikum everyone, welcome back to my channel ocean lifestyle and indianvlogger. So friends, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। तो ये रेसिपी आपके घर में बच्चे, बूढ़े, बड़े सभी बहुत ज़्यादा पसंद करने वाले हैं। तो ये देखिए मैंने किस तरीके से बनाया है आज के वीडियो में। सो फ्रेंड्स, देख लेते हैं कि मैंने ये इतनी मज़ेदार रेसिपी किस किस इंग्रेडिएंट को यूज़ करके बनाई हुई है। तो बस देख लेते हैं एक झलक में फटाफट से। तो यहाँ पर मैंने लिए हुए हैं मखाने, खूब सारे मखाने मैंने लिए हुए हैं। साथ ही मैंने सौ से डेढ़ सौ ग्राम गोंद ली हुई है, जो कि बहुत ही आसानी से आप लोगों को पंसारी की दुकान पर मिल जाएगी और बहुत फ़ायदे हैं इसके, बहुत हेल्दी होती है। और जो भी ड्राई फ्रूट्स मैंने लिए हुए हैं, तो आप लोग ड्राई फ्रूट्स अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पर काजू, बादाम और अखरोट लिया हुआ है, जिसकी क्वांटिटी मैंने ढाई सौ ग्राम रखी हुई है, ठीक है। साथ ही मैंने यहाँ पर गरी बुरादा लिया हुआ है, जो कि रेडीमेड मैंने ले लिया है। आप घर पर भी ग्रेट करके गरी को ले सकते हैं, कोई मसला नहीं है। साथ ही में मैंने यहाँ पर लिया हुआ है ये डेढ़ सौ ग्राम जो है ना खसखस ली हुई है, और मैंने आटा लिया हुआ है गेहूँ का, जो कि हमारे घर में बहुत ही आसानी से मिल ही जाता है। तो बस ये बहुत ही आसान से इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि हर घर में अवेलेबल है। तो बस इन्हीं इंग्रेडिएंट्स से हमने इस रेसिपी को तैयार कर सो फ्रेंड्स, देख लेते हैं कि हमने इसको बनाया कैसे है। तो बस यहाँ पर मैंने कढ़ाई को रख दिया है गैस पर, इसमें डाल देंगे घी। तो घी में हमें बिल्कुल कंजूसी नहीं करना है, खूब भर भर के इसमें डालना है, तभी तो ये हेल्दी बनेगा, है ना। तो यहाँ पर मैंने घी डाल दिया है, इसमें घी को मेल्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा गर्म इसको नहीं करना है। तो बस यहाँ पर मैंने गैस की जो फ्लेम है उसको मीडियम रखा हुआ है। घी हमारा मेल्ट हो चुका है। तो अब इसमें हम वन बाय वन हमारे जो भी ड्राई फ्रूट्स हैं वो फ्राई कर कर निकालते जाएंगे। तो सबसे पहले मैंने इसमें डाल दिया है गोंद को। तो यहाँ पर ये देखिए गैस की फ्लेम मैंने दिखा दिया आपको, मीडियम है ना, बहुत तेज़ नहीं करना। तो बस यहाँ पर हमारा जो गोंद है वो भी अच्छे से फूल गई है, डबल हो गई है मतलब क्वांटिटी इसकी। तो बस यहाँ पर अच्छे से इसको फ्राई करके अलग हम परात में निकाल देंगे। तो ये जो गोंद है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये, तो आपने इसको स्किप नहीं करना है। अगर आप लड्डू वगैरह बनाते हैं, पिन्नी वगैरह बनाते हैं ना, तो आपने इसको ज़रूर से ऐड करना है, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। सो बस यहाँ पर गोंद हमारी फ्राई हो गई थी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बादाम। तो बादाम को हम ड्राई रोस्ट भी कर सकते थे, ये बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड करता है, it is totally up to you, आप लोग किस तरीके का खाना पसंद है। मैंने यहाँ पर इसको इसमें फ्राई कर लिया है घी में, आप लोग ड्राई रोस्ट भी कर कर सकते थे, इसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन इससे ना घी में फ्राई करने से टेस्ट एक अलग आता है और ड्राई रोस्ट करने में टेस्ट एक अलग आता है, वो आप लोग देख लीजिएगा। सो बस यहाँ पर मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को घी में ही फ्राई किया हुआ है। तो यहाँ पर मैंने काजू को भी इसी तरीके से फ्राई कर कर निकाल लेना है। और गैस की फ्लेम मैंने अभी भी जो है ना मीडियम ही रखी हुई है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि घी बहुत जल्दी गर्म हो जाता है और अगर हमारे ड्राई फ्रूट्स थोड़े बहुत भी जल गए ना तो उससे हमारे लड्डुओं का टेस्ट एकदम ख़राब हो जाएगा। तो बस यहाँ देख सकते हैं आप काजू भी हमारे फ्राई हो गए हैं और इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी ना माशाल्लाह, बहुत ही मज़े के बन रहे थे ये जब बन रहे थे तो। तो बस यहाँ पर मैंने डाल दिया है अखरोट को भी, अखरोट को भी मैं इसी तरीके से फ्राई करके निकाल दूँगी। सो ड्राई फ्रूट्स तो आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, गट्ठा बढ़ा सकते हैं। तो जो भी आप लोगों को पसंद है आप लोग इसमें ऐड कर दीजिएगा, जैसे कि पिस्ता वो हो गए, किशमिश वगैरह, जो भी आप लोग ऐड करना चाहें। बहुत से ड्राई फ्रूट्स होते हैं जो कि मैंने इसमें यूज़ नहीं किए हुए हैं। तो जितने मेरे पास में अभी अवेलेबल थे मैंने उन्हीं से ही आप लोगों को लड्डू बनाकर दिखाए हुए हैं। तो इससे भी बहुत अच्छे बनेंगे। मतलब जो आपके घर में अवेलेबल है, जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल है, आप उनसे बना लीजिएगा, है ना। तो बन जाएंगे आप लोगों के बहुत ही आसानी से और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो बस यहाँ पर मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा और घी ऐड किया और अब मैं फ्राई कर रही हूँ मखाने। तो मखाने तो हर लड्डू पिन्नी सब में डलते ही हैं, तो कॉमन होता है ये, बहुत ही टेस्टी भी होते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं। आप बच्चों को मखाने दूध में गला कर के भी खिला सकते हैं, उससे भी बहुत फ़ायदा होता है बच्चों को। तो बस यहाँ पर कढ़ाई में घी तो ख़त्म हो गया था, तो मतलब इसमें कढ़ाई में ख़त्म हो गया था, तो यहाँ पर मैंने इसको ड्राई रोस्ट ही कर लिया, इसको घी में फ्राई नहीं किया है मैंने। और गैस बिल्कुल बंद कर दी है क्योंकि कढ़ाई तो वैसे ही हमारी गर्म थी, तो ये आराम से ड्राई रोस्ट हो गए थे, है ना। सो बस यहाँ पर ये देखिए सारे हमारे ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके मैंने यहाँ पर निकाल दिए हैं और ये दोनों चीज़ों को भी मैंने अलग करके रख दिया है। तो बस कढ़ाई वही है सेम और उसी में मैंने घी और ऐड कर दिया है क्योंकि अब हम इसमें जो आटा है उसको भुनेंगे। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम की समथिंग घी डाल दिया है और हमारा आधे किलो जो आटा है वो इसमें ऐड कर दिया है। और आटे को हमने मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे तरीके से भुनना है। आटे में बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहना चाहिए क्योंकि मेन जो टेस्ट है वो आटे से ही इसमें आएगा। क्योंकि अगर आपका आटा कच्चा रह गया तो आपके लड्डू बिल्कुल बेकार हो जाएंगे, आपके ड्राई फ्रूट्स भी बेकार चले जाएंगे। तो आटे को आपको टाइम देना है और बहुत अच्छे से इसको चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको अच्छे से भुनना है, जब तक इसमें कलर चेंज ना हो जाए, जब तक कि इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लग जाए, तब तक आपने इसको अच्छे से भुनना है। तो मुझे लगभग आधा घंटा से ज़्यादा लग गया था इसको भुनने में।
तो बस यहाँ पर देखिए सारे ड्राई फ्रूट्स हमारे ठंडे हो गए थे तो उनको मैंने ग्राइंड कर लिया। तो मैंने बहुत ज़्यादा पतला इसको नहीं करना है, पाउडर नहीं बनाना है, इसको हल्का सा दरदरा रखिएगा आप। और बस यहाँ पर जब तक हमारा आटा थोड़ा सा और कसर रह गई थी तो भुन रहा है, तब तक मैंने यहाँ पर शक्कर भी पीस कर रेडी कर ली है, ठीक है। तो जब आटा भुन रहा था तो मेरे से एक वीडियो जो है वो स्किप हो गई थी, मतलब मिस हो गई थी। तो मैंने वहाँ पर सौ ग्राम के समथिंग सूजी भी ऐड कर दी थी साथ ही साथ में। आपके ऊपर आपको डालना है नहीं डालिए, कोई मसला नहीं है। मैंने थोड़ी सी सूजी इसमें ऐड कर दी थी जब आटा हमारा भुन रहा था तब, तो सूजी भी अच्छे से भुन गई थी। तो सूजी ऐड करने से क्या होगा कि थोड़ा सा दरदरापन आ जाएगा, लड्डू थोड़े से और अच्छे लगेंगे। तो बस मैंने डाल दी थी, आप डालें ना डालें, it is totally optional, okay. तो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर मिक्स कर ली, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे सारी ड्राई फ्रूट्स हैं, आटा है और हमारी शक्कर है पिसी हुई। आप लोग शक्कर का बूरा मिलता है आसानी से मार्केट में, आप वो भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। सो बस यहाँ पर जो हमारा आटा है हल्का सा गुनगुना था, ठीक है, तो वो मैंने इसमें डाल दिया है और घी को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। वो इसमें डाल के हम अच्छे से मिक्स करते हुए हमारे लड्डुओं को हम शेप देंगे। अगर आपके लड्डू नहीं बन रहे हैं तो आप थोड़ा सा और घी इसमें ऐड कर लीजिएगा और बना लीजिएगा लड्डुओं को, क्योंकि इस तरीके से बनाने से लड्डुओं में घी थोड़ा सा ज़्यादा डलता है। तो अगर तब भी आपके लड्डू नहीं बन रहे हैं तो आप लोग इसमें करिएगा क्या, आप लोग इसमें गर्म दूध ऐड कर दीजिएगा और धीरे-धीरे लड्डू बनाइएगा, उससे आपके लड्डू बनकर एकदम रेडी हो जाएंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने आप लोगों को समझा पाया होगा, तो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी इस रेसिपी को, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही हेल्दी है। बच्चों को आप सुबह दूध के साथ इसको दे दीजिए, चाहे इवनिंग टाइम में आप एज ए स्नैक बच्चों को दे दीजिए, तो ये बच्चे की वेट गेनिंग में काफ़ी हेल्प करेगा और आप लोगों को भी बहुत ही जो है ना एनर्जी मिलेगी इसको खाकर। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बस यहाँ पर मैं ले जा रही हूँ ये दो लड्डू अपने हस्बैंड को टेस्ट कराने के लिए और उनसे पूछूंगी कि कैसे बने। तो मैंने उनको टेस्ट कराया, उनको काफ़ी पसंद आया और अच्छे लग रहे हैं और अभी भी हस्बैंड जो है खा रहे हैं और बच्चों को भी काफ़ी पसंद आए। सो मिलते हैं फिर आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद।